नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज आप सभी दोस्तों का मेथ्स रॉल्ड प्रुस्वागत करता हूँ दोस्तों, आज हम लोग लुसेंट समान विज्यान का पार्टू परहेंगे जिसमें मातरक एवंवीमा का पार्टू परहेंगे ठीके दोस्तों, आज का सेशन बहुत ही इंपोर्टेंट है, इसलिए वीडियो को अंत्र तक देखिएगा और दोस्तों, आज हम लोग मातरक एवंवीमा के सारे कोस्चन सौल्व होंगे ठीके दोस्तों, आज हम कोस्चन भी कराने वाले हैं तो इसलिए वीडियो को अंत्र देखिएगा, और अगर वीडियो पसंद आए, तो लाइक और सब्सक्राइब जरू कर लिजएगा दोस्तों तो श्टार्ट करते हैं आज का सेशन कल के सेशन में हम लोग मूल मातरक के बारे में पढ़ेते दोस्तों मूल मातरक कितना होता है, साथ मूल मातरक होते हैं, ठीक है, कितना मूल मातरक होते हैं, साथ मूल मातरक होते हैं, ठीक है, कौन-कौन था मूल मातरक, लंबाई का क्या था, मीटर, द्रेमान का, किलो गरान, समय का, सकेंड, विदु धारा का मतरक एंपियर, ताप का मतरक कैलवी, जोतिती ब्रता का केंडेला, यानि सीडी और पदायत की मतरा का मोल ठीक है, ये सातो मतरक हम लोगों ने पर लिया था, ठीक है आज हम लोग इसी सातो मतरक की सायथा से किसी भी भोतिक राज़ी का मतरक निकालना सिखेंगे ठीक है दोस्तों, किसी भोतिक राज़ी का मतरक याद करने का चीज नहीं है अगर दोस्तों, अगर आप लोगों को किसी भी भोतिक राज़ी का फर्मूला याद है जैसे वेग, वेग का फर्मूला क्या होता है विश्थापन बट्टा समय विश्थापन बट्टा समय यानि विश्थापन बट्टा समय यानि विश्थापन बट्टा समय यानि विश्थापन पर यूनिट टैम यानि विश्थापन को हम दोट करते हैं और समय को टी से थीटा बट्टा टी ठीक है दोस्तों तो विश्था हो गया समय है ठीक है तो दूरी का मात्रक क्या होता है यह दूरी का इसाई मात्रक मीटर पर समय का सकेंड तो इसका क्या हो गया मात्रक मीटर बट्टा second तो second अगर उपर जाएगा तो second per power minus 1 हो जाएगा तो meter into second per power minus 1 ठीक है दोस्तों किसी भी बहुती क्राशिका अगर आपको formula पता है तो उसका मतरक अराम से निकाल सकते हैं ठीक दिस तौरन तौरन का क्या होता है change in velocity यानि wave में परिवर्त बट्टा में समय है ठीक है दोस्तों उपर क्या होता है wave में परिवर्तन निच्चे में समय है मतलब प्रती एकाही समय में जो wave में परिवर्तन होता है उसे क्या कहते हैं तो अरान कहते हैं ठीक है तो wave में परिवर्तन में तो wave ही है तो wave का क्या होता है मेनस भी तो ठीके दोस्थआ है इस सकते है इसका अगर इसका फर्मूला मीटर पर थीज़ विसका क्या है इसका भी है इतुम में हो जाए गुना सेकेंड यानि मीटर पर थीज़ शल सकते है ठीके समझ में आया है अब बल का देखते हैं तो बल का फर्मूला क्या होता है F बराबर Newton के second law से F बराबर MA ठीक है MA तो जहाँ पर M क्या है द्रवमान और A क्या है तोरन ठीक है तोरन का हम लोगों क्या निकाला था द्रवमान का kilogram होता है तोरन का क्या होता है यानि किलो गराम मीटर second और minus two यानि किलो गराम मीटर परति सकेंड स्क्वार ठीक है दोस्तों यह होता है किसका बल खा ठीक है उसी तरह से समवेग समवेग B बराबर क्या होता है MB समवेग बराबर द्रवमान गुना वेग और MB तो MM क्या है यहाँ पर मास यानि द्रवमान द्रवमान का क्या होता है केजी क्योंकि द्रवमान का कितना था हम लोगों का मतला मूर मात्रा केजी और वेग का क्या होता है मीटर परति सकेंड केजी मीटर परति सकेंड लिख सकते है या इसी को केजी अब एक का फर्मूला होता है अब एक का फर्मूला F इन्टू T यानि अब एक बरावर होता है बल इन्टू समय अंत्राल यानि force गुना time interval ठीके दोज़तों time interval भी तो time ही है इसलिए force का क्या होता है Newton बल का Newton और time का second इसको हम लोग दूसरे form में भी लिख सकते हैं बल का और क्या होता है बल का होता है यहां से बल का क्या होता है kg meter परतिस second square ठीके दोस्तों kg meter परतिस second square और एक और second इसमें जूट जाएगा तो क्या हो जाएगा kg और आप लोग को दोस्तों पता होगा फर्मूला एक्स इंटू एक्स रहे तो पावर क्या होता है जूट जाता है तो एक्स पावर 2 हो जाता है ठीक है इस पर इपावर एक इस पर इपावर एक पावर जूट जाता है ठीक है उसी तरह से यहां पर second यहां भी सेकेंड यहाँ भी है, इसार पावर मानेस टूपर मानेस, इसार पावर बने गोश्वार बने है, जूर जाएके दुनों, यानि, कजी मीटर सकेंड पावर मानेस बने हो जाएगा, ठीके촘, इसको अदों यह भी लिख सकते हैं, ठीके, अब कारिय या उर्जा का मतरकर क्या हो यानि न्यूटन मीटर इसको क्या लिख सकते हैं जूल इसको क्या लिखते हैं हम लोग कारे उर्जा का मातरक क्या होता है ऐसा है मातरक जूल होता है ठीक है और बल का क्या होता है न्यूटन होता है ठीक है गाद रहेगा बल का यह भी होता है यह भी ऐसा है मातरक ही है और यह सब्सक्राइब लेगे साथ रगिये और उसी तरह से कहले उर्जाज का वे समादल रगी है और जूल तो एक्जामिट अगर आप लोगो को कारे उर्जा का इसा बन्हूल को पूछे दस के बिभिन घातों के परतीक के भारे में, ठीक है, दस का घात जैसे 10 का घात 1 हो गया, 10 का घात 1, 10 का घात 2 उसी तरह से 10 का 18 तक है, ठीक है दोस्तों, उसी तरह से नीचे, 10 का घात 1 को क्या बोलते है, डेका, एक रहेगा, पावर तो डेका, पावर दो रहेगा तो हेक्टो, और पावर तीन रहेगा, यानि एक हजार रहेगा, तो क्या बोलेंगे, कीलो, पता, एक हजार गराम में कितना होता है, एक कीलो गराम, ठीक है, जैसे एक हजार, गरामों क्य क्या बोलते हैं, 1000 जैसे ही आ गया, यानि 10 पर पावर माइनस, 10 पर पावर तीन गरान, इसको क्या लिख सकते हैं, और जैसे ही 10 पर पावर तीन रहे तो क्या बोलेंगे, कीलो, और 6 रहे तो मेगा, 6 रहे तो मेगा, और माइनस छे रहे तो माइक्रो, 6 बला को अभियाज रखना है कि plus 6 रहे तो mega और minus 6 रहे तो micro minus 6 रहेगा तो micro क्योंकि microscope छोटा होता है ठिक माइक्रो स्कूप छोटे चोटे चियोंगो देखने के लिए हो जाता है इसलिए 10 पर minus 6 रहे तो micro हो जाएगा और plus 6 रहे तो mega हो जाएगा ठीक है उसी तरह से 10 रोप पावर 9 हो तो गीगा मेगा के बाद गीगा फिर गीगा याद रहेगा 6 रहे तो मेगा 9 रहे तो गीगा और 12 रहे तो टेरा ठीक है 18 ने तो 67 याद करना है कैसे याद करना है इसे 25 किलोमेगा गीगा टेरा पेटा हैकसा और इदार याद करना है तीन तक लगता रहे हैं एक है दो है तीन है उसका 3-3 गैप करके 18 तक है तीक है जुआ दखना है DECa QH MEMChristian connected Pc ठीक है याद रहेगा उसी तरह से minus 1 रहेगा तो DC plus 1 तो DECa minus 1 तो DC ठीक है DC cm cm कैसा दखना है DC cm cm Cómo जो है जो है और ये फेम्टो जो है फेम्टो ये 10 प्रावर माइनस 15 ये जो है किसी भी परमानू का आकार होता है परमानू का तिर्जिया का आकार होता है 10 प्रावर माइनस 15 मीटर ठीक है जिसको एक फर्मी भी बोलते है ठीक है दोस्तों 10 पार –18 को एक टो तो इसमें यह important है एक 10 पार –9 important है ठीक है 10 पार –15, 10 पार –9 वह दो important है ठीक है और यह –1, –2, –3 एट यादी रहता है ठीक है और इस पार, इस पार जो है 10 पार 12 important है ठीक है दोस्तों और 15 भी important है तो कैसे याद रखेंगे हम लोग डेका हेक्टरो कीलो एमेगा गीगा टेरा पेंटा एक्सा ठीक है उसी तरह से मानस वाला में कैसे रहेगा डेसी सेंटी मीली माक्रो नैनो पी को फर्मी एटो ठीक है और एकोर होता है 10 पर पावर माइनस 10 जो बहुत एक्जाम में पुछता है जिसको क्या बोलते है एक प्रोप पर 0 लगा कर बोलते है इसको क्या नाम है इंगेस्ट्रम ठीक है दस पर पावर माइनस दस को क्या बोलते हैं एंगेस्ट रम ठीक है यह बहुत ही इंपोर्टेंट है इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा ठीक है तो इसको कैसा रखना है डेका हेक्टो किलो मेगा गीगा टेरा प्रेटा एक्सा और मानस में रहागा तो जैसे लंबाई का मातरक मीटर होता है ठीक है उसी तरह से लंबाई का और भी मातरक होता है जैसे बहुत लंबी दूरी मापेंगे तो लंबी मीटर से तो नहीं काम चलेगा ठीक है दोस्तों इसलिए लंबाई का और भी बहुत मातरक होता है अत्यदिक लंभी दूरी को मापने के लिए के जनर मात रख है ये सब खगोलिय एक design astronomical unit AU ठीक है, खगोलिय एकाई क्या होती है यह दूरी का मात रख है ठीक है, खगोलिय एकाई क्या है दूरी का मात रख है शूरीय और प्रित्वी के बीच की माध्य दूरी mean distance को क्या बोलते है खगोलिय इकाई बोलते है शूरिय और प्रिथिवी के बीच की दूरी को क्या बोलते है खगोलिय इकाई ठीक है और एक खगोलिय इकाई यानि एक astronomical unit बराबर होता है कितना मीटर 1.495 x 10 to the power 11 मीटर 1.495 गुना 10 पर फावर 11 मीटर ठीक है एक यानि बराबर होता है 1.495 गुना 10 पर पावर 11 मीटर ठीक है शूरिय और प्रिथिवी के बीच की दूरी है ठीक है और दूसरा नमबर पे है प्रकास वर्स यह दूरी का मत रख है प्रकास वर्स क्या है यह भी दूरी का मत रख है यह एक्जाम में बहुत ही बार पुछा गया है प्रकास वर्स किसका मत रख है तो दूरी का मत रख है ठीक है यह बहुत ही important है प्रकास वर्स ठीक है एक प्रकास वर्स निर्वात में प्रकास के द्वारा एक वर्स में चले गई दूरी है परकास निर्वात में एक वर्स में जितनी दूरी चलेगी वो क्या है? एक परकास वर्स कहलाता है ठीक है? परकास जो है जो निर्वात में एक साल में जितनी दूरी चलेगी वो क्या कहलाएगा? एक परकास वर्स कहलाएगा इसमें दोनों याद रखना है खगोलिय यूनिट और प्रकास वर्स ठीक है आगे बरते हैं तीसरा नंबर है पारसेक पारसेक मतलब होता है पारलोक्स पार मतलब पारलोक्स और सेक मतलब सकेंट ठीक है पारलोक्स कहीं पर सबसे बड़ीक आई है इससे बड़ीक आई, इससे बड़ीक आई, कुछ भी नहीं है, ठीक है? तो एक पार्सेक बरावर होता है 3.08 into 10 to the power 16 meter एक पार्सेक बरावर होता है 3.26 परकासवर्स ठीक है लाइट इयर ठीक है एक पार्सेक यह पार्सेक जो है दुरी सबसे लंबी ही काई है दुरी सबसे बरीकाई है इसे बरीकाई दुरी में कुछ भी नहीं होती है पार्सेक दुरी की सबसे बरीकाई क्या है पार्सेक है यह भी एक जान में पुछता है कि दुरी की सबसे बरीकाई क्या है तो पार्सेक है एक पास्तिक पराबर होता है 3.26 light year ठीक है और यह 3.26 चो light year है प्रकास वर्स है ठीक है इसको अगर हम एक light year से गुना कर दें एक light year में कितना होता है 9.46 इंटु 10 to the power 15 इस दोनों के अगर गुना कर देंगे तो यह कितना आ जाएगा ये इसके बराबर आ जाएगा, ठीक है, 3.08 गुने 10 पर पावर 16 मीटर, ठीक है, तो आप लोग को ये भी आज़कना है, कि एक पार सेक बराबर होता है, 3.26 लाइट इयर, ठीक है, प्रकास वर्ज, ये भी बहुत ही इंपोर्टेंट है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, लंबाई या दूरी के, कुछ मातलक देख लेते हैं, जैसे एक किलो मीटर में 1000 मीटर होता है, 1000 जैसे ही लग गया, तो यहाँ क्या जाएगा, किलो, ठीक है, 10 पर पावर 3 में क्या होता था, किलो, ठीक है, एक मील, ये बहुत इंपोर्टेंट है, एक मील बहुत बार पूचा ह हुआ है, एक मील में कितना किलो मीटर होता है, एक मील में 1.6 किलो मीटर, एक मील में कितना किलो मीटर, 1.6 किलो मीटर, याद रख सकते हैं, एक मील में, ठीक है, क्योंकि आगे का, याद इंपोर्टेंट नहीं, 1.60, बहुत ही इंपोर्टेंट है, ठीक है, और एक नाविक म एक नावी की मिल में होता है 1.852 किलो मीटर एक खगोलिय इकाई में कितना होता है 1.495 x 1020, 11 मीटर और एक लाइट येर एक प्रकास वर्स में 9.46, 1015 मीटर और एक पारसेक बराबर होता है 3.08, 1016 मीटर उसी को 3.26 प्रकास वर्स भी बोलते हैं ठीकर अगर आप लोग को ये य याद है और यह याद है तो अराम से हम लोग इसको निकाल सकते हैं क्योंकि इसमें अगर इसको गुना कर देंगे तो यह आ जाएगा ठीक है तो इसको रटने का पज़रत नहीं है अगर आपको यह याद है यह याद है तो यह निकल जाएगा और अगर यह याद रहेगा तो तो टाइम का मचत होगा, ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग देखते हैं, भीमा है, याई डाइमेंशन, डाइमेंशनल फर्मॉला कैसे निकालते हैं, भीमिया सुत्र, वो हम लोग सीखेंगे, यह भी टपिक बहुत हैं, तो श्टार्ट करते हैं, भीमा, यांतरिक में, यांतरिकी यानि मेकेनिक्स, मेकेनिक्स में, लंबाई, यानि लेंद, धरवमान, यानि मास, वो समय, टाइम की मूल राशियों को प्रकट करने के लिए, गरमसर, L, M, T, यानि लंबाई को L, मास को M, और टाइम को T, संकेतों का प्रयोग क्या जाता है, ठीक है, यांतर दोत्पन राशियों मतलब, दोत्पन राशियों को M, L, T की विविन घातों के रूप में लिखा जाता है, जैसे छेतर फल, छेतर फल को क्या लिखते हैं, लंबाई गुने लंबाई, यानि L गुने L, यानि L स्कॉर, तो दोस्तों, ये टू जो है, टू इसको क्या बोलते ह दाइमेंशन, छेतर फल का दाइमेंशन कितना है, दो, आइतन, आइतन को क्या लिखते हैं, लंबाई गुने चुराई गुने उचाई, यानि L गुने L, इसको क्या बोलते हैं, L पर पावर, तीन, तो तीन को क्या बोलते हैं, दाइमेंशन, आइतन का दाइमेंशन कितना है तीन है, ठीक है, यदि, यदि किसी रासी के मूल मतरक ग्यात होने पर उस रासी की बिमाएं लिखी जा सकती है, और मूल मतरक कैसे ग्यात होगा, जब तक कि उस रासी का फर्मूला नह ग्यात हो, ठीक है, तो अगर किसी रासी का फर्मूला ग्यात है, फर्मूला पता है, तो उ उसका बीमा भी लिख सकते हैं, ठीक है, उसी तरह किसी रासी की बीमा ग्यात होने पर उसका मूल मातरक भी लिखा जा सकता है, ठीक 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 है, मिटर स्कुयर अगर गयाते तो मातर्य निखाल सकते हैं मातर्य के 2 लोग देख लेते हैं किसाथ जो मूल मातराख था उसकी ब्यमा क्या-क्या 7 , तो 1 स्ट नंबर में क्या था लंबाई दुशा नमर पर दर्मान तिसा नमर पर समय चौथा नमर पर विद्धुधारा पाचवा नमर पर ताप छटे नमर पर जोतिती ब्रता और सात्वे नमर पर परदार्थ की मातरा ठीक है लंबाई का क्या था मीटर दर्मान का किलोगराम समय का सकेंड विद्धुधारा का एंपियर ताप का कैलिविल जोतिती ब्रता का केंडेला पर दर्मान का क्या था मोल यह तो मातरक था सब का और यह वीमा वीमा क्या होगा मीटर को क्या होगा मीटर को लिखते हैं एल से ठीक है किलोगराम को एम से और समय को टी से ठीक है हम लोग को यह याद रखना है कि लंगााल को L से लगते हैं द्रैमान को M से लगते हैं चंब को T से लखते हैं फालीत मात्रख घुर्ट भी होता है ठीक है तो अपने को इतना ही याद रखना है सातों का और इसी सातों से सारे विमाएं सारी विमाएं निकाले जा सकती है ठीक है तो आगे बढ़ते हैं कर दो कि यहां कि जैसे कुछ बहुत इक राशिया हैं जिसकी भीमा है न लुग देखेंगे ठीकाई छेट्र फ़ल क्या हुता है लंबाई गुना 4 याईने मिटर गुणा है हम लुप री यो स्की होचा खाल न को स्काल Kalim nich को यह चाहिए कि यहाँ अर्ट है ज्मिकयर रहां अपी लुदम है को फो मतलिंदे न स्ञ घर सक्षत दो हो जाएगा बने स्ट इन्हें में का क्या आइतन क्या होता स्टा क्पाइग में 10000 यानि मीटर क्यूँ लंबाई भी लंबाई ही है चुराई भी तो लंबाई ही है और अच उचाई भी क्या है लंबाई ही है यानि मीटर गुना मीटर मीटर क्यूँ उर्शी को एल गुना एल गुना एल लिख सकते हैं ब्रावर एल पर पावर तीन को पर इप राकेट में एड खर थेंगे तुक जर तो क्या होता है रहत द्रोमान बठा डिल्स निका ले थे और यह मीटर कुऊपर जाए acc क्या हो जागा के जी इसको इसको क्या परते हैं के जी परती मीटर क्यूब और इसको भी क्या परते हैं मीटर उपर जागा तो मैनस तीन हो जागा के जी परती मीटर क्यूब इसको भी बोलते हैं अब के जी के क्या होता है द्रेमा ने द्रेमा ने का एम और मीटर क्यूब यान अगर फर्मूला पता है तो उसका मातरक और वीमा असानी से निकाल सकते हैं ठीक है कोस्टम में क्या करें गुरुत्वा कर्शन गुरुत्वा कर्शन ये तांग जी की वीमा क्या होगी तो अगर हम लोग को फर्मूला पता है कि गुर्तो कर्षन बल का फर्मूला क्या होता है F बराबर G M M M M 1 M 2 बट्टा में R S को है यह फर्मूला होता है गुर्तो कर्षन बल का फर्मूला अगर हम लोग को यह पता है तो अराम से इसका पीमा निकाल सकते हैं F R Sq. ठीक है? और यहां से G ब्राव क्या हुजाएगा? F R Sq. बट्टा M1 x M2. ठीक है? और F का क्या बता है? F का Newton, M2 Sq. बट्टा में यह भी दरब माने है, यह दरब माने है केजी गुना केजी, केजी Sq. ठीक है? अब Newton, Newton का क्या बता है? F बरावर M A. M A. M मतलब दरब माने पर तो KG. ठीक है? यह Newton F बरावर क्या होता है? M A. इसको क्या लिखते हैं? M A. ठीक है? तबी तो F बरावर क्या होता है? M A. ठीक है? M का मतलब केजी, पर एक मतलब मीटर पर तिसकंड एस्वायर. मीटर सकेंड पर पावर मानेस टू. गुना मीटर स्कॉायर. बट्टा में मीटर, मीटर, और क्या बचा, केजी उपर जाएगा, तो माइनस वन, और मीटर का क्यू हो जाएगा, ठीक है, एक मीटर यहाँ है, दो मीटर यहाँ है, तो मीटर का क्यू, केजी एक उपर जाएगा, माइनस वन, और सकेंड पर पावर माइनस टू, तो यहाँ से क्या हो जाए यानि दुरमानों क्या लिखते हैं M और L मीटर को L पर पावर 3 और T पर पावर माइनस 2 यानि M पर पावर 1 L पर पावर 3 और T पर पावर मानस 2 तो अगर फर्मुला यादा तो उसका बीमा अराम से हम लो निकाल सकते हैं ठीक है तो गूतिय तोरन मातरत क्या होता है M help salary 853 यानि मीटर का केजी और स्रफáीं माइनस 2 सोरी मीटर मतलब के इसको के पर पावर पावर माइनस 2 ठ्कै है और इसको कहें-पर प्र Cup ने हैए करहाए attribute कि और और आगे बड़ते हैं कि कोस्टे में के लिए लिखो दाव की बिमा लिखना है ठीक है आज की सीशन का लास्ट कोस्टन है तो दाव बराबर पर क्या होता है दाब बराबर होता है बल बट्टा चेत्रफल ठीक है आप लोग को यह फर्मुला भी याद नहीं होगा लेकिन जैसे हम लोग चेप्टर पढ़ते जाएंगे तो फर्मुला सब दिरे-दिरे दिमाग में बैठते जाएगा ठीक है तो अभी चिंता करने को जू अभी हम लोग निकाल ना सिर्फ शीख रहे हैं कैसे फर्मुला है याद होगा हम लोग तो बल बराबर क्या होता राब बट्टा में श्यत्रफल एरिया म को क्या लेखते है kg और a तुरन को क्या लिखते है meter second power minus 2 बट्टा में कितना meter square एरिया को दिखालता है meter square ठीक है उपर बचा kg और 1 meter उपर 2 meter नीचे है तो यह उपर जाएगा ठीक है तो minus 2 हो जाएगा यानि minus 2 plus 1 क्या हो जाएगा meter power minus 1 second power minus 2 ठीक है अब kg को क्या लिखते है m दरवान को बीमिय सुत्र में m तो बीमा क्या हो जाएगा m और meter को l तो l पर पर पावर minus 1 हो जाएगा और sum एको t t power minus 2 तो डाब का क्या हो गया ml t पर पावर ml पर पावर minus 1 और t पर पावर minus 2 तो इसी तरह से सभी बहुतिक राशी का विमा अराम से निकाल सकते हैं ठीक है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आज वीडियो बहुत ही लंबा हो गया ठीक है और तो ये वीडियो बहुत ही आप लोग के लिए important है कहीं भी आप लोग को अगर विमा पूछे या बहुतिक राशी का मातरक पूछे तो आप लोग असानी से निकाल सकते हैं ठीक है तो आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद